Hello friends, welcome to my YouTube channel mathematics with Avi Garg. स्वागत है स्टूडेंट्स आप सभी का फिर से इस नए लेक्चर में। आज हम लोग पढ़ेंगे flow between two parallel plates का third case, generalize plane Couette flow. First case plane Couette flow हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। Lecture number fourth, lecture number fifth में हमने सेकंड केस पढ़ा था Plane Poiseuille flow, और आज आप लोगों का लेक्चर नंबर सिक्स्थ है, तो उसमें आप लोग पढ़ रहे हैं Generalized Plane Couette flow, ठीक है। जो थर्ड लेक्चर था वहाँ हमने स्टार्ट किया था exact solution of N S equation, ठीक है। उन्हीं में हम लोग कौन सा केस लेके चल रहे थे, flow between two parallel plates वाला, तो उनके आप लोग केस पढ़ रहे हैं। आज आप लोगों का सिक्स लेक्चर है। मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी, इसको लेने से पहले स्टूडेंट्स प्लीज़ थर्ड लेक्चर ले लीजिए, क्योंकि थर्ड लेक्चर में हमने जो इक्वेशन निकाली थी ना, जो Exact Solution निकाला था N S equation का, जहां आप लोगों के velocity आई थी, ठीक है, Solution में, तो उस इक्वेशन का आप लोग यूज़ करेंगे। जब तक वो इक्वेशन नहीं लिखोगे ना, जब तक इसे पढ़ने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उसमें जो ए और बी आए थे कांस्टेंट आर्बिट्रेरी, उन्हीं के तो हम यहाँ पर वैल्यूज़ नहीं फाइंड आउट करेंगे। उनकी वैल्यूज़ फाइंड आउट करने के लिए ही हमने ये केस लिया है, ठीक है। अलग अलग बाउंड्री कंडीशन, जैसे plane couette flow में अलग बाउंड्री कंडीशन लगाकर हम लोगों ने ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करी थी, ऐसे हम लोग देखेंगे कि Generalized Plane Couette flow में क्या बाउंड्री कंडीशन आती है, उसके हिसाब से क्या ए और बी की वैल्यू आती है। ए और बी की वैल्यू कहाँ रखनी थी हमें, आप लोगों के पास लेक्चर नंबर थ्री में इक्वेशन आई थी velocity की, क्या u is equal to one upon two mu, जहाँ म्यू क्या है, कॉफिशिएंट ऑफ viscosity, ठीक है, one upon two mu D P upon D X Y square plus A Y plus B, ये आया था N S equation का Exact Solution, ठीक है। जहाँ पर जो ये ए और बी है, इन्हीं की वैल्यू हम फाइंड आउट कर रहे हैं अलग अलग केसेस में। First case plane Couette flow, second case plane Poiseuille flow, third case generalize plane Couette flow. तो ये तक इक्वेशन नहीं समझोगे कहाँ से आई कैसे आई, तो कैसे मतलब है आपका, ठीक है, ठीक है। तो एग्जाम में जब तक ये इक्वेशन नहीं निकालोगे इस केस को नहीं कर सकते डायरेक्ट। राजस्थान यूनिवर्सिटी में आया हुआ है ये वाला केस दो हज़ार बारह में, फिर पंद्रह में और फिर सोलह में, तो अब भी आप लोगों के पास आ सकता है राजस्थान यूनिवर्सिटी वालों के पास, ठीक है, ज़्यादा पुराना नहीं है। और जो क्वेश्चन राजस्थान यूनिवर्सिटी में आते हैं, मैंने नोटिस किया मत्स्य यूनिवर्सिटी में, राजऋषि भर्तृहरि मत्स्य यूनिवर्सिटी जो आपके अलवर में है, वहाँ पर भी आ रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं आर यू के क्वेश्चन। तो प्लीज़ क्वेश्चंस को करिए स्टूडेंट्स जो प्रीवियस ईयर के आए हुए हैं। प्रीवियस ईयर के आए हुए क्वेश्चंस राजस्थान यूनिवर्सिटी और मत्स्य यूनिवर्सिटी दोनों के इस चैनल पे मिल जाएंगे आप लोगों को, आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। और चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिए, वहाँ भी लिंक है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का, ठीक है।
तो शुरू करते हैं students, generalise plane Couette flow होता क्या है। तो पहले थ्योरी है थोड़ी सी, वो लिख लेते हैं, उसके बाद समझेंगे। देखिए plane couette flow में आप लोगों ने क्या करा था, वहाँ पर जो प्रेशर ग्रेडियंट था यानी कि D P upon D X उसको जीरो ले लिया था। But generalise plane Couette flow क्या होता है, जिसमें कि आप लोग प्रेशर ग्रेडियंट को नॉन जीरो लेते हैं। बस यही डिफरेंस है plane couette flow में और Generalized Plane Couette flow में। देख सकते हैं आप लोग यहाँ प्रेशर ग्रेडियंट क्या लेना है, नॉन जीरो, ठीक है। और पूरा आप लोगों के पास सेम है, वही हम लोगों ने प्लेट कंसिडर करी है जिसमें कि एक मूव कर रही है और एक रेस्ट पोजीशन में स्टेशनरी प्लेट है। तो देख लेते हैं plane couette flow में भी हम लोगों ने यही करा था, एक प्लेट आप लोगों के पास मूविंग है तो ये वाली प्लेट मूव कर रही है, यहाँ पर velocity क्या मान लेते हैं कैपिटल यू, और ये वाली जो आपके पास दूसरी प्लेट है ये स्टेशनरी है, रेस्ट पोजीशन पर है, यानी कि velocity क्या हो जाएगी u is equal to zero, ठीक है। यहाँ स्टूडेंट्स हम यू ही क्यों ले रहे हैं, जो वाई डायरेक्शन है या जो फिर जेड डायरेक्शन है उनकी velocity जो कि वी और डब्ल्यू मान के चले थे वो क्यों नहीं ली हमने, वो जीरो क्यों है, आप लोग देख सकते हैं प्रीवियस लेक्चर्स में जहां हम लोगों ने स्टार्ट ही किया था ये, ठीक है, यानी कि लेक्चर नंबर थर्ड में आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। वो चीज़ अब रिपीट नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, कुछ नया पढ़ेंगे आज। तो देख लेते हैं Generalized Plane Couette में क्या बाउंड्री कंडीशन आ जाएंगी। देखो u is equal to zero है, यहाँ पर x और y ले लीजिए, तो हम लोगों ने plane couette flow में x कहाँ लिया था, बिल्कुल स्टेशनरी प्लेट के अलोंग ही लिया था, और y stationery plate के नॉर्मल डायरेक्शन में, तो ये y हो गया, ये आप लोगों के पास स्टेशनरी प्लेट है, यहीं पर x लिया है, ठीक है। दोनों प्लेट के बीच में डिस्टेंस कितनी है, h। तो यहाँ पर मुझे बताओ x पे यानी कि स्टेशनरी प्लेट पे y की वैल्यू क्या है, यहाँ पर y की वैल्यू क्या है, जीरो, यानी कि यहाँ पर y बराबर जीरो है और u बराबर भी जीरो है। मूविंग प्लेट पे y की वैल्यू क्या है यहाँ पर, h, तो ज-, यानी कि जहाँ y बराबर h है वहाँ u बराबर कैपिटल U है। तो बाउंड्री कंडीशंस क्या आ गई आप लोगों के पास, बाउंड्री कंडीशंस आर जब y बराबर ज़ीरो है u zero है, जब y बराबर h है u is equal to capital U है। बाउंड्री कंडीशन आ गई, यूज़ कीजिए आपकी इस इक्वेशन में, इक्वेशन नंबर इसे फर्स्ट डाल दीजिए, या जो आप लोग करते आ रहे हैं नोट्स बना रहे हैं उस हिसाब से देख लीजिए जो भी इक्वेशन नंबर है आप लोगों की, ठीक है। थर्ड लेक्चर में हम लोगों ने डाला था इसे इक्वेशन नंबर, उस हिसाब से आप लोग डाल सकते हैं। यूज़ करिए बाउंड्री कंडीशन क्या आ जाएगा, using boundary conditions in first equation, y की जगह जीरो, u की जगह जीरो, क्या आ जाएगा यहाँ पर y zero u zero, यानी कि zero is equal to b, b की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। सेकंड वाली कंडीशन यूज करेंगे, u is equal to capital U है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, capital U is equal to one upon two mu d P upon d x, ठीक है, वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर की जगह क्या हो जाएगा, h square plus a y यानी कि एच प्लस बी, तो बी की वैल्यू जीरो है। ए की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से आप लोगों के पास बताइए, A is equal to U upon H, H का डिवाइड भी कर दीजिए तो A is equal to U upon H minus H का यहाँ डिवाइड करेंगे, इसको इधर भेजेंगे तो माइनस आ जाएगा, एच का डिवाइड करने पर एक एच कम हो जाएगा, one upon two mu D P upon D X और सिंगल एच। ए की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई, इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रख दीजिए, ठीक है। इक्वेशन नंबर फर्स्ट यानी कि इस वाले इक्वेशन में वैल्यूज रख दीजिए, क्या आ जाएगा, u is equal to क्या आ जाएगा, इन ए और बी की वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में रखने पर तो लिख दीजिएगा put the values, put these values in equation first, क्या आ जाएगा, u is equal to one upon two mu d P upon d x, ठीक है, वाई स्क्वायर प्लस क्या था, ए वाई, ए की वैल्यू ये रही u upon h minus one upon two mu d P upon d x h, और वाई से मल्टीप्लाई और करना पड़ रहा है तो वाई से मल्टीप्लाई ये कर दिया, ठीक है, प्लस में क्या था बी, बी की वैल्यू जीरो है, कोई फ़ायदा नहीं है लिखने से, ठीक है। अब क्या करो, एच से मल्टीप्लाई और एच से कर दो डिवाइड इस लास्ट वाली टर्म में। तो देखो यहाँ पर एच था, मैंने एच से मल्टीप्लाई करा तो एच स्क्वायर हो गया, डिवाइड करा तो ये एच आ गया, ठीक है। अब क्या करना है, इस पूरी टर्म को कॉमन ले लो, इस वाले पार्ट को तो रखा रहने दो एज इट इज़, इस वाली टर्म और इस वाली टर्म की बात कर रहे हैं, ये वाला पूरा पार्ट कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा वन, माइनस में यहाँ नोटिस करने की चीज़ है क्या बचेगा, D P upon D x आप लोगों के पास एज इट इज़ है, two mu as it is है, ठीक है, वाई स्क्वायर है, यहाँ सिंगल वाई कॉमन लिया है तो एक तो वाई बच जाएगा, क्लियर। यहाँ पर एच स्क्वायर अपॉन एच आप लोगों ने क्या करा है, कॉमन लिया है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एच अपॉन एच स्क्वायर बच जाएगा। देखो मैं क्या कह रही हूँ, आप लोगों के पास क्या बचेगा, आप लोगों ने क्या आ गया, u is equal to capital U Y upon H, इस टर्म को तो एज इट इज़ लिखा, हम लोगों ने कॉमन क्या लिया है, one upon two mu D P upon D x, ठीक है, और Y H square upon H हम लोगों ने कॉमन लिया, तो यहाँ तो बचा केवल वन, माइनस कॉमन लिया है तो एक माइनस आ जाएगा। इस वाले स्टेप में आप लोगों के पास one upon two mu D P upon D x Y square है, तो ये तो कॉमन चला गया, बचा क्या वाई स्क्वायर, ये तो कॉमन आ गया। अच्छा वाई और एक कॉमन लिया है तो क्या बच जाएगा वाई, और H square upon H common लिया है तो यहाँ मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा एच अपॉन एच स्क्वायर।
सॉल्व करके देख लो, वही स्टेप आ जाएगा। रिवर्स चल जाओ, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, वहीं पहुंच जाओगे आपके प्रीवियस वाले टर्म पर, ठीक है, प्रीवियस स्टेप पे ही पहुंच जाओगे। अब क्या करना है, सिंपल थोड़ा सा सॉल्व कर दो, सिंप्लीफाई कर दो, यू वाई अपॉन एच, यहाँ देखो क्या बचेगा, एच और नीचे क्या बचा है, सिंगल कट जाएगा, यानी कि एच वाई, ठीक है। देखो स्टूडेंट्स, अगर मैं इसे लिख देती हूँ ना फिर, लेकिन आपको नेक्स्ट चीज़ समझने में दिक्कत होगी, तो ऐसे करो, इसे एज इट इज लिखा रहने दो, इस तरह से लिख लो H square upon two mu. बाद में हम इस तरह से लिखेंगे, पहले ही लिख लेते हैं, कैंसिल आउट नहीं करते हैं, D P upon D X, Y upon H बचा यहाँ पर, ठीक है, ब्रैकेट में वन माइनस एच से एच कैंसिल हो गया तो वाई अपॉन एच। क्या करना है, कैपिटल यू को डिवाइड में भेज दो, नॉन डायमेंशनल velocity डिस्ट्रीब्यूशन निकालने के लिए आप पहले भी ऐसे ही कर चुके हैं, ठीक है। यू को क्या नीचे भेजोगे तो क्या आ जाएगा, U upon capital U is equal to Y upon H. एक तरह से कैपिटल यू का फुल इक्वेशन में डिवाइड करा है तो यहाँ पर अपॉन में यू आ गया, यहाँ कैंसिल हो गया, यहाँ और आ जाएगा, तो H square upon two mu capital U D P upon D X Y upon H one minus Y upon H, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, डायमेंशन लेस एक प्रेशर ग्रेडियंट मान रहे हैं, मतलब कि कुछ नहीं, जो ये वाली टर्म है ना, इसको हम शो कर रहे हैं कैपिटल पी से और उसे कह रहे हैं डायमेंशन लेस प्रेशर ग्रेडियंट। ये आप लोगों के पास क्या है, प्रेशर ग्रेडियंट है, एच क्या है, कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये क्या है, कोफिशिएंट ऑफ viscosity, और ये क्या है, यूनिफॉर्म velocity, ठीक है। तो इस वाले पूरे टर्म को आप लोग मान लीजिए कैपिटल पी और उसे हम कह रहे हैं डायमेंशन लेस प्रेशर ग्रेडियंट, ठीक है। तो मान लेते हैं, let us consider a pressure gradient. देखिए डायमेंशन लेके एक प्रेशर ग्रेडियंट माना है P is equal to H square upon two mu U minus D P upon D X. तो इक्वेशन क्या आ जाएगा, तो ये इक्वेशन आ जाएगी आप लोगों के पास, इसकी जगह कैपिटल पी रख दिया है, ठीक है। ये कहलाती है आपके पास नॉन डायमेंशनल velocity फील्ड। ये भी velocity है, ये भी velocity है, velocity अपॉन velocity, ठीक है। तो डायमेंशन कट हो जाएंगी एक दूसरे से, ऐसे समझ सकते हो क्या आ जाएगा, नॉन डायमेंशनल velocity फील्ड। किस केस में, Generalized Plane Couette flow में। इस तरह से हम लोगों ने क्यूटी फ्लो में निकाला था और पॉइसलो फ्लो में भी निकाला था। ये है Generalized Plane Couette flow. देखो इसके बाद कुछ केस आते हैं इस पी के ऊपर, क्यों? क्योंकि जो आपके पास ये नॉन डायमेंशनल, डायमेंशन लेस, ठीक है, नॉन डायमेंशनल जो प्रेशर ग्रेडियंट है ना, इसकी नेचर पे डिपेंड करता है आप लोगों के पास ये velocity फील्ड, ये velocity फील्ड इस पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है, तो इसकी नेचर पे डिपेंड करता है। तो इसके ऊपर हम लोग केस लेंगे स्टूडेंट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, दो हज़ार बारह में और सोलह में पूछे गए थे राजस्थान यूनिवर्सिटी में। बहुत बच्चों को नहीं पता था कैसे करना है, तो वो केस प्लीज़ कर लीजिए, पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। ठीक है, केस फर्स्ट क्या करते हैं, मान लेते हैं p ग्रेटर देन जीरो हुआ, तो केस फर्स्ट में आप लोगों ने माना यदि p ग्रेटर देन जीरो हुआ तो क्या होगा। देखो p ग्रेटर देन जीरो हुआ तो ये वाला जो p की वैल्यू आप लोग पुट कर दीजिए यहाँ पर, ठीक है, तो क्या आ जाएगा h square upon two mu U minus d P upon d x greater than zero. ये पूरा कांस्टेंट टर्म को जीरो में भेज दीजिए तो क्या बचेगा minus d P upon d x greater than zero. ठीक है, तो माइनस से मल्टीप्लाई करोगे इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी, तो क्या आ जाएगा d P upon d x less than zero, यानी कि जो आपका प्रेशर है वो लेस देन डिक्रीज हो रहा है फ्लो की डायरेक्शन में, pressure gradient less than zero आ रहा है। ठीक है, ये एक्स डायरेक्शन में आप लोगों का फ्लो हो रहा था, हम लोग यही लेके चले थे flow between two parallel plates जब स्टार्ट किया था बताया गया था। ठीक है, तो जब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर जो फ्लो है एक्स डायरेक्शन में हो रहा है और d P upon d x less than zero हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप लोगों के पास जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो रहा है फ्लो की डायरेक्शन में। तो यह आपका कहलाता है फेवरेबल प्रेशर ग्रेडियंट, या फिर अदर वर्ड में ऐसे कह सकते हो कि यहाँ पर क्या होगा, फेवरेबल प्रेशर ग्रेडियंट। ठीक है, तो here the velocity distribution is positive, यहाँ velocity जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो पॉजिटिव हो जाएगा over the whole width of channel. Whole width of channel से क्या मतलब है, चैनल मतलब कि कुछ नहीं, ये जो प्लेट है आप लोगों के पास, ठीक है, ये जो एरिया है ना बीच का, इसे हम लोग कह रहे हैं चैनल और कुछ भी नहीं। तो यहाँ आप लोगों के पास क्या होगा, velocity DistributionFluidMechanics हमेशा पॉजिटिव होगा जब p ग्रेटर देन जीरो है। ठीक है, तो p ग्रेटर देन जीरो में यानी कि जीरो से बड़ा है तो हम मान लेते हैं यदि p बराबर वन हुआ तो निकाल के देखते हैं। ठीक है, बाद में हम लोग देखेंगे डायग्राम वगैरह, तो पहले निकाल तो लेते हैं वैल्यूज। तो p is equal to one के लिए क्या आएगा, u upon capital U is equal to y upon h। P की वैल्यू वन रख दी, अंदर y अपॉन h को मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या आ जाएगा minus y square upon h square, ये दोनों ऐड हो गए, क्या आ गया two y upon h minus y square upon h square. ठीक है, समझ आया। अब हम सेकंड केस क्या ले लेते हैं, p अगर लेस देन जीरो हो जाए तो देखो जब p लेस देन जीरो होगा इसका मतलब minus d p upon d x less than zero, ठीक है, माइनस हटाओगे तो d p upon d x आ जाएगा ग्रेटर देन जीरो, यानी कि फ्लो की डायरेक्शन में प्रेशर है जो वो इंक्रीज हो रहा है, तो ये आपका कहलाता है एडवर्स प्रेशर ग्रेडियंट। ठीक है, एडवर्स प्रेशर ग्रेडियंट। इस केस में स्टूडेंट्स आप लोग देखते हैं p लेस देन जब माइनस वन हो जाती है ना, तब आप लोगों के पास एक बैक फ्लो स्टार्ट हो जाता है।
P less than zero वाला केस पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। जब P less than minus one हो जाती है ना, माइनस वन पे भी बैक फ्लो यानी पीछे से बैक फ्लो स्टार्ट हो जाता है। डायग्राम में आप लोग कुछ देखेंगे इस तरह का, जैसे मान लीजिए ये P बराबर जीरो के लिए बना रखा है आप लोगों ने डायग्राम, तो P बराबर माइनस वन पे इस तरह से बैक फ्लो स्टार्ट हो जाता है। ये P बराबर माइनस टू का है, ठीक है। P बराबर वन यहाँ रहेगा, P बराबर टू इस तरह से रहेगा, ये P बराबर माइनस वन, ये P बराबर वन, इस तरह से बैक फ्लो स्टार्ट हो जाता है P less than minus one पे, ठीक है। अब लास्ट केस आप लोगों ने क्या ले लिया है, P एक बार ग्रेटर देन जीरो, एक बार लेस देन जीरो, तो थर्ड केस में ले लीजिए जब P इक्वल टू जीरो हो जाए। जब P is equal to zero हो जाएगा तो आप लोगों के पास इक्वेशन क्या आ जाएगी, U upon capital U is equal to Y upon H। यहाँ पर क्या था, plus P Y upon H one minus Y upon H। जब ये P zero ले लिया तो ये वाली टर्म तो वैनिश हो गई, क्या बचा, U upon U is equal to Y upon H। और आप लोगों को अच्छे से पता है, यदि प्रीवियस लेक्चर लेकर आए हो तो ये जो आपका केस है ये है plane couette flow का case. It is the case of case of plane Couette flow. और आप लोगों ने पता है कि plane couette flow में हम लोगों ने क्या करा था, प्रेशर ग्रेडियंट जीरो लिया था, तो यहाँ पर यही तो आ गया P is equal to zero. P is equal to zero का मतलब क्या हो गया, D P upon D X is equal to zero. और ये आप लोगों ने plane couette flow में यही लेके चले, तो यहाँ से समझ आ गया। जर्नलाइज पढ़ा है आपने, जर्नलाइज से तो आप लोग पहुँच जाएंगे ना plane couette flow पे। एन बराबर एन के लिए कोई भी फार्मूला पढ़ते हैं तो एन की वैल्यू अब यहाँ कुछ भी रखो, वन रखो, टू रखो, जो भी मन हो, तो जनरल हम एन के लिए पढ़ते हैं, फिर किसी के लिए भी बात कर लो। तो ऐसे ही Generalized Plane Couette flow के लिए आप लोगों ने देखा फार्मूला, यहाँ पर plane couette flow के लिए तो आ ही जाएगा जब जनरलाइज का पढ़ लिया तो, ठीक है। यहाँ पर velocity डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, लीनियर, देख पा रहे हो, U upon U is equal to Y upon H। ये चीज़ हम लोगों ने लीनियर वाला वहाँ भी देखा था plane couette flow वाले में, ठीक है। तो velocity डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर क्या है, लीनियर। समझ आया? ये हो जाते हैं स्टूडेंट्स आप लोगों के तीनों केस, यहाँ पर plane Couette flow, plane Poiseuille flow और Generalized Plane Couette flow. इसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और आती है, कुछ करेक्टरिस्टिक पैरामीटर्स है, ठीक है, जैसे कि वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो, ठीक है, कॉफिशिएंट ऑफ स्किन फ्रैक्शन, ये कुछ टॉपिक्स हैं आए हुए हैं आप लोगों के एग्जाम में 2013 में 17 में पूछे गए थे, तो इम्पोर्टेंट है ये भी, तो देखेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में इन्हें, ठीक है। Flow between two parallel plates का ही है वो जो मैं बता रही हूँ करेक्टरिस्टिक पैरामीटर, ठीक है, तो देखेंगे वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।